तो सीतर आम भाई सारे ने तो जैसा कि गाईज मैंने पिछले मुकाबले में आप सोभी को बता दिया था किस मुकाबले में आपको दीपक चाहर को गर मोका मिला जैसा कि मैंने बहुत चाहर को गर मोका मिलेगा और दीपक चाहर को मोका मिला भी और मैंने कहा था गर इनको मोका मिला तो ये बहुत ये अच्छा प्रदर्शन भी करेंगे और उस मुकाबले में दीपक चहर ने विकेट भी ले लिये थे बिल्कुल ही असानी ची और दीपक चहर ने लग बग दो या तीन से सुनना तो चलो सुरुआत कर लेते हैं इस मुकाबले के बारे में तो ये मुकाबला आपको पता ये 50 20 है पिछले मुकाबले में मुझसे गाईज ये गलती हो गई थी कि उसमें मैंने गाईज कुछ फाल्तू के प्रेडिक्सम कर दिये थे मुझे पका पता नहीं था कि इस मुकाबले में गलैन मैक्सवल खेलेंगे और मारकस टोइनिस क्योंकि वे अपने देश चले गए थे बहुत सारे कमेंट भी आये थे क्योंकि गाईज मैं अपने कुरासी और ग्रहां कुंसार को करते हैं हम सबसे पहले इंडिया के खिलाडियों के बारे में तो गाईज इंडिया की तरफ से आपको बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलेगा इस मुकाबले में फिर से आपको उसी खिलाडी का उस खिलाडी का नाम है गाईज रिच्टू राजगाए कवाड जी हां गाईज रिच्टू राजगाए कवाड के इस मुकाबले में लग भग नहीं गाईज बहुत अच्छे खासे आंकडे बने हुए हैं लग भग इनका मध्या प्रदर्शन तो गाईज ऐसा लग रहा है कि पकाही रहने वाला है लेकिन ज्यादातर इनके तकड़े रास देखने को मिलेगा लेकिन आप वीडियो को स्टोप करके एक वारी से सारा का सारा जरूर पढ़ लें तो वो खिलाड़ी हैं गाईज इस मुकाबले में जिसका बहुती खतरनाक प्रदर्शन देखने को मिलेगा वो हैं गाईज अकसर पटेल जो की ओल राउंडर हैं इंडि लेकिन गाईज इस खिलाड़ी के बारे में मुझे थोड़ा सा डाउट है मैं किसी भी खिलाड़ी के बारे में वैसे हावा में बात नहीं करूँआ जिसके बारे में मुझे थोड़ा सा बीडाउट होगा तो मैं आपको पताऊंगा मुझे थोड़ा सा डाउट अवेस खान माइस तिलक वर्मा और तिलक वर्मा के साथ एक और खिलाड़ी है जिन का बोलिंग में बहुती ःत्ति अहरे रहेने वाला है जो की वो इस्पीनर १ोलर है एक तो गाइस तिलक वर्मा का भोती सांदार प्रदर्सन रहेगा और अगले लेकिन जितनी भी है थोड़ी है गाईज लेकिन बहुत ही कारगर साबित होगी बहुत ही तकड़ी साबित होगी इस मुकाबले में वह जानकारी तो गाईज में हर एक खिलडी के बारे में बात करूँँगा लगग तो सबसे पहले में बता देता हूँ इस मकाबले में टैर्ट एड का प्रदर्शन इस मकाबले में ऐसा नजर आ रहा है कि मध्या से कम का रहेगा और अगले नमबर पर नाम आता है गाईज नेथन एलिस का तो नेथन एलिस का इस मुकाबले में बहुत बढ़िया परदर्शन आपको देखने को मिलेगा यानि नेथन एलिस का इस मुकाबले में बीच का परदर्शन तो गाइस पका रहेगा लेकिन बीच से जादा अचा परदर्शन भी रहा सकता है नेथन एलिस का तो गाइस अब मैं आपको इंडिया के बारे में बता देता हूँ तो इंडिया की तरफ से आपको इस मुकाबले में सूरिया कुमार यादव का जादा तर्थ वैसा नजरा रहा है कि मध्या प्रदर्शन रहेगा या मध्या से नीचे भी रह सकता है सूरिया कुमार यादव का प्रदर्शन और इसान किसन का भी कुछ है साइप रासियों और ग्रहाओं के अनुसार आंकडे बने हुए हैं इसान किसन का भी या तो मध्या प्रदर्शन रहेगा या मध्या से नीचे भी रह सकता है इसान किसन का प्रदर्शन रासियों और ग्रहाओं के अनुसार जो कि मैं आपको भी बता रहा हूं तो रगले नमबर प्रणाम आता है गाईज परसीद क्रिशना का परसीद क्रिशना के भी ऐसे यांकडे बने हुए हैं मत्या से कम प्रदर्शन के इनका भी गाईज मत्या प्रदर्शन रहेगा या मत्या से कम का प्रदर्शन रहेगा बस आप हर एक बात को ध्यान से सुनते जाना अगर गाईज मेरिंग कुसिंग की बात करूँ तो इस मुकाबले मेरिंग कुसिंग का प्रदर्शन लग भग अच्छा प्रदर्शन रहने वाला है यानि की मध्या प्रदर्शन रहेगा मध्या से ज़्याद अच्छा प्रदर्शन भी हो सकता है लेकिन ऐसा अला जरार हाय की मध्यात इनका प्रदर्शन रहेगा ही लेकिन तिलक वर्मा को अगर मौका मिला तो तिलक वर्मा का खतरनाक प्रदर्शन रहने वाला है इस मुकाबले में बहुती बड़ी असा अंदर प्रदर्शन रहने वाला है और इतुरा जगायक वाड के भी कुछ ऐसे ही नजर आ रहे हैं आंक डे तो इसी के साथ साथ गाइस वीडियों में बस इतना ही वीडियों को पसंद आए तो लाइक कर देना चैनल को भी सबस्क्राइब कर देना धन्यवाद